Hello everyone, welcome back to the channel. So आज हम यहाँ पर 30 दिसंबर आज के करंट अफेयर देखने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है, who launched Osiris Apex mission to study god of chaos asteroid. ये मिशन जो है इसको नासा के द्वारा बेसिकली रीलॉन्च किया गया है। ठीक है, तो आंसर होगा नासा। नासा ने रीलॉन्च किया है Osiris Apex mission to study god of god of chaos asteroid Apophis. Apophis, ये जो एस्टेरॉयड है इसका नाम एपोफिस है। अर्थ के ऑर्बिट में ये अप्रोच करेगा 2029 में। ठीक है, तो 2029 में जो ये क्लोज आने वाला है अर्थ से, तो ये समझने की ज़रूरत है कि इसका पोटेंशियल इफेक्ट क्या होगा। ऐसा तो नहीं है कि पृथ्वी को खतरा होगा ज़्यादा इस एस्टेरॉयड के आने से, या फिर आ, क्या उसके कंसिक्वेंसेस होंगे, पॉजिटिव होंगे या नेगेटिव होंगे। ये सारी स्टडी करने के लिए अभी ये जो ओसिरिस एपेक्स मिशन है नासा के द्वारा इसको भेजा गया है। ठीक है, ये क्लोज आने वाला है अर्थ के 2029 में। Apophis known for its 370 yard size, ठीक है, इसका साइज़ है इतना, will be just 20,000 miles from earth. Earth से केवल इतनी दूरी पर रहने वाला है। Closer than some man made satellites. 13 अप्रैल 2029 को ही अर्थ के इतने पास में आने वाला है, तो इसी की स्टडी के लिए नासा के द्वारा इस मिशन को रीलॉन्च किया गया है। यहाँ पर स्पेस करंट अफेयर रिवाइज कर लेते हैं। लूना 25 मिशन रशिया का है, फेल हो गया है ये। इसरो का गगनयान 2024 में लॉन्च होगा। चंद्रयान 3 को 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था L V M three rocket के ज़रिए। आदित्य एल वन इंडिया का पहला सोलर मिशन है, इसको 2 सितंबर को लॉन्च किया गया था और रॉकेट यूज़ हुआ था P S L V C fifty seven. Euclid space techno telescope European space agency का है। निसार नासा और इसरो का एक जॉइंट मिशन है, अर्थ ऑब्जर्विंग सैटेलाइट है, जिसको 2024 में भेजने का प्लान किया गया है। निसार की फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar. DART mission double asteroid redirection test, ये नासा का है। Artemis two moon mission NASA का। नासा के द्वारा इसराइल का पहला स्पेस टेलीस्कोप मिशन लॉन्च किया गया है, नाम है इसका अल्ट्रासेट। जैंगजो जोंगजिंग 26 कम्युनिकेशन सैटेलाइट चाइना की है और शियान 19 सैटेलाइट भी चाइना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new director general of C I S F. इनका नाम है Neena Singh, option A correct है। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा तीन सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस के चीफ को अपॉइंट किया गया है। सबसे पहले हम देखें C R P F, central reserve police force, इसके डायरेक्टर जनरल अनीश दयाल सिंह हैं। फिर I T B P, Indo Tibetan police force के हैं राहुल रसगोत्रा और सी I S F यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के डी जी नीना सिंह को बनाया गया है। नीना सिंह पहली महिला बनी हैं जो सी I S F की हेड हैं।
यहाँ पर अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं। पिछले कुछ प्रमोद अग्रवाल बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरमैन हैं, Sanjay Singh wrestling federation of India के चीफ बने हैं, मनीषा पादी इंडिया की पहली women aide de camp ADC from the Indian armed forces, Sunita BS पहली women to command armed forces transfusion centre Delhi cantt में। फिर एमपी के सीएम मोहन यादव, राजस्थान के सीएम भजनलाल भजन लाल शर्मा, छत्तीसगढ़ के सीएम विष्णुदेव साय, तेलंगाना के सीएम रेवंत रेड्डी और मिजोरम के सीएम लाल दुहोमा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, prime minister inaugurated which airport in Ayodhya? तो अयोध्या में अभी महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट का इनॉग्रेशन प्राइम मिनिस्टर के द्वारा आज ही के दिन 30 दिसंबर को किया गया है। महर्षि वाल्मीकि एक सेज पोएट थे, इनके नाम पर ही ये बनाया गया है और इस एयरपोर्ट को गृह फाइव स्टार रेटिंग को ध्यान में रखते हुए इसको तैयार किया गया है। Dong Jun is appointed as the new defence minister of which country? Dong Jun नए डिफेंस मिनिस्टर बनाए गए हैं चाइना के। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इनसे पहले ली शांगफू थे, ठीक है। ली शांगफू अगस्त में मिसिंग हो गए कहीं पर, अभी भी डिसअपीयरेंस इनका बना हुआ है, पता नहीं कहाँ पर है, अनक्लियर है ये चीज़ कि कहाँ चले गए वो, ठीक है। तो अब नए डिफेंस मिनिस्टर चाइना के डोंग जुन बने हैं और इसलिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ स्पेसिफिक कंट्रीज़ में ना कुछ पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, क्योंकि उस पोस्ट पर कौन व्यक्ति बैठा है, उसकी विचारधारा क्या है और वो किस तरह से अब आगे उस कंट्री को लीड करने वाला है, इस बात पर, इस बात का बहुत फ़र्क पड़ता है दूसरे देशों के साथ उसके रिलेशंस पर, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा। US announced military aid of 250 million dollar to which country? तो यूएस के द्वारा मिलिट्री एड प्रोवाइड की गई है 250 मिलियन डॉलर की, फाइनल एड है ये और ये यूक्रेन को दी गई है। रशिया के इन्वेजन के बाद से अब तक हम देखते हैं तो लगभग 46 बिलियन डॉलर मिलिट्री एड यूएस दे चुका है यूक्रेन को। Which country has become the second largest global steel producer? ये बनी है इंडिया। इंडिया में हम देखिए डोमेस्टिक स्टील प्रोडक्शन हमारा 90 मिलियन टन्स तक हो चुका है और कंजप्शन हम कितना करते हैं, 87 मिलियन टन्स का। पिछले साल से अब तक 14% की ग्रोथ देखी गई है डोमेस्टिक स्टील प्रोडक्शन में। और ये 14% की ग्रोथ कैसे आई, ये बूस्ट कैसे मिला इतना? पीएलआई स्कीम का सपोर्ट मिला हुआ है स्टील सेक्टर को, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम जो सरकार की चल रही है कई क्षेत्रों में, अलग अलग सरकार ने ये स्कीम को लागू किया हुआ है, इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट बढ़ा है स्टील सेक्टर में। Which state introduced India's first submarine tourism? तो ये गुजरात के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है इंडिया का पहला सबमरीन टूरिज्म। गुजरात गवर्नमेंट ने इसके लिए मझगांव डॉक लिमिटेड के साथ में एक अग्रीमेंट किया है, कोलैबोरेशन किया है, ताकि द्वारका में इंडिया का पहला सबमरीन टूरिज्म शुरू किया जा सके, लॉन्च किया जा सके। दिवाली 2024 से पहले ये ऑपरेशनलाइज कर दिया जाएगा और इसमें जितने भी टूरिस्ट जाएंगे उनको 100 मीटर्स बिलो द सी लेकर जाया जाएगा सबमरीन के ज़रिए। ये सबमरीन 35 टन की होने वाली है, 30 पैसेंजर इस, इसमें आ सकते हैं और मरीन लाइफ का एक व्यू प्रोवाइड करने का काम ये करेगी। सबमरीन टूरिज्म जो शुरू हो रहा है गुजरात में, द्वारका में, ठीक है। PM Modi will inaugurate BAPS Hindu Mandir in which country? तो पीएम मोदी इनॉग्रेट करेंगे यूएई में। यूएई में भी बेसिकली अबू धाबी में बीएपीएस हिंदू मंदिर को। PM Modi accepts the invitation to inaugurate the BAPS Hindu Mandir in Abu Dhabi. और ये मंदिर किसके द्वारा बनाया गया है? बीएपीएस स्वामी नारायण संस्था के द्वारा। बीएपीएस की फुल फॉर्म है बोच बोचसनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम, ठीक है। तो बीएपीएस स्वामीनारायण संस्था के द्वारा ये मंदिर बनाया गया है। कई अलग अलग देशों में इस संस्था के द्वारा हिंदू मंदिर बहुत सारे बनाए जाते रहे हैं। अभी एक बनाया गया है जिसको इनॉग्रेट करेंगे PM Modi. Parbati Kalisindh Chambal link project is an agreement is an agreement between Rajasthan and which state? ये एग्रीमेंट राजस्थान और एमपी के बीच में है, पार्वती कालीसिंध चंबल लिंक प्रोजेक्ट। कई सारे रिवर रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट चलते रहते हैं ना देश में, तो उन्हीं में से एक ये है। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, इसके द्वारा ये एग्रीमेंट करवाया गया है दोनों स्टेट्स के बीच में, राजस्थान और एमपी के बीच में, on the modified Parbati Kalisindh Chambal link project. ये प्रोजेक्ट जब बन के तैयार हो जाएगा तो दोनों ही स्टेट्स में two point lakh two point eight lakh hectare of land को इरिगेशन के लिए काम आएगा ये। IIT Guwahati collaborated with which states? Aarohan scheme. Aarohan scheme Assam की है और आईआईटी गुवाहाटी ने इसी के साथ में, असम के साथ में ही एक कोलैबोरेशन किया है। किस लिए किया है? To promote STEM subjects in higher education. STEM क्या है? स्टेम का मतलब है साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स, ठीक है। तो इन सब्जेक्ट्स को स्टेम बोल दिया जाता है एक साथ। आरोहण असम गवर्नमेंट की एक स्कीम है जिसके तहत गवर्नमेंट स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के, इन्हें इनके बीच में स्टेम सब्जेक्ट्स को प्रमोट किया जाए, ये काम है मेनली इस स्कीम का उद्देश्य है, ठीक है। और इसी के लिए इसी के साथ में आईआईटी गुवाहाटी ने ये कोलैबोरेशन किया है। Peace accord signed between ULFA and Assam at which place? North east के हमारे बहुत सारे इशू रहते हैं, उनमें से एक इशू ये उल्फा का भी है, लेकिन बातचीत के ज़रिए और पीस अकॉर्ड के ज़रिए, पीस अकॉर्ड मतलब शांति समझौता, उसके ज़रिए सिचुएशन को संभालने की कोशिश की जाती रहती है। तो उल्फा और असम के बीच में ये पीस अकॉर्ड किया गया है दिल्ली में, और हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उनके द्वारा इस अकॉर्ड को लीड किया गया था। जो मीटिंग थी इसको बेसिकली लीड किया गया। तो याद रखना है ये जो मीटिंग हुई थी इस अकॉर्ड के लिए दिल्ली में हुई थी। What has, uh, what has the Indian Railway Conference Association renamed the railway station Ayodhya Junction? Ayodhya Junction का नाम चेंज करके क्या किया गया है? इसका आंसर बताइएगा कमेंट में। और इसी के साथ वीडियो का होता है and. Thank you so much for watching. जय हिंद।